फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सिंपल सा Soyabin biryani. तो यहाँ हमने लिया है बासमती चावल एक गिलास और इसे अच्छे से धोकर पानी में भिगो दिया है और सोयाबीन को गर्म पानी में उबालकर निचोड़ लिया है पानी। इसके बाद तेल डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर और इसमें हम सोयाबीन को भून लेंगे। तो ये सोयाबीन है न्यूट्रेला का और हमने यहाँ सिंपल तरीके से बताया है Soyabin biryani और ये खाने में आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। तो यहाँ हमने बिना लहसुन प्याज का बताया है, लहसुन प्याज का कोई ज़रूरत नहीं है और बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो जैसे ही ये गोल्डन ब्राउन हो जाए इसे आप निकाल लें। तो सोयाबीन को भुनना बहुत ही ज़रूरी है, इससे बहुत ही टेस्टी लगेगी। फिर कुकर में डालेंगे तेल और जीरा। इसके बाद डालेंगे एक टमाटर, थोड़ा सा अदरक, दो हरी मिर्ची का पेस्ट और इसे अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से भुनने के बाद सोयाबीन को इसमें डाल देंगे। तो हमने यहाँ Biryani एकदम सिंपल तरीके से बताया है, कोई झंझट नहीं और पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। तो आप इसे कोई भी पर्व त्यौहार में बिना लहसुन प्याज का बना सकते हैं। फिर हम इसमें डाल देंगे चावल भिगोया हुआ, तो पानी निकाल के फिर चावल डालना है। फिर हम डालेंगे इसमें गरम मसाला एक छोटी चम्मच, तीखे के हिसाब से मिर्ची पाउडर डाल दें, थोड़ा सा हल्दी, स्वाद अनुसार नमक। इसके बाद डालेंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो एक गिलास चावल में हमें डेढ़ गिलास पानी डालना है, तो आप बासमती चावल ले लें। तो हमने यहाँ देखिए एक गिलास चावल में एक गिलास और इतना आधा गिलास पानी लिया है। और आपको फ्लेम एकदम लो रखना है, फ्लेम लो रखें। इसके बाद जो है फ्लेम लो रखने के बाद जैसे ही एक सीटी आएगी इसके बाद आपको गैस ऑफ कर देना है। और जैसे ही कुकर पूरा ठंडा हो जाएगी और सीटी का जो है गैस निकल जाएगा तब हमें ढक्कन को हटाना है और हमारा ये सोयाबीन जो है Soyabin biryani बनकर बिल्कुल तैयार है। तो बिना लहसुन प्याज का हमने Soyabin biryani बताया और हल्के आसान तरीके से। तो अगर आपको अच्छी लगे मेरी रेसिपी तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए बाय बाय।